वेलकम बैक, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के AMU CLASSES के टीजीटी पीजीटी कला के आज के इस वीडियो में। तो मित्रों, आज के इस वीडियो में भी मैंने लिया है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फटाफट चलिए जुड़ जाइए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिए मेरे उत्तर देने से पहले। और अगर पहली मरतबा आप चैनल पे हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबाइएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो पूरा देखिएगा, पसंद आए लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। पहला क्वेश्चन हमारा क्या पूछ रहा है मित्रों, नरगिस का पुष्प चित्र किसका है? नरगिस का पुष्प चित्र किसका है? मोहम्मद नादिर का, मंसूर साहब का, मनोहर का या मीर सैयद अली का? तो नरगिस का पुष्प चित्र किसका है? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? ए नादिर, मोहम्मद नादिर का, ठीक है। बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, सुख दुख के साथी चित्र किसका है? सुख दुख के साथी इन चारों में से चित्र किसका है? हिम्मत शाह का है, लतिका कट का है, सोमनाथ होर या अनुप सूद। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, सोमनाथ होर। सोमनाथ होर का है सुख दुख के साथी चित्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, विरल पुल किसकी पेंटिंग है? सोमनाथ होर की, लतिका कट की, अनुप सूद की या कृष्णा रेड्डी की? तो विरल पुल किसकी पेंटिंग है कमेंट्स बॉक्स में बताइए। और हमारे एक मित्र जुड़े हुए हैं शैलेंद्र कुमार जी, जो लिखते हैं कि सर कमेंट्स में वीडियो पूरा शेयर कर दीजिए। कहाँ शेयर करने की बात करते हैं शैलेंद्र जी, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि मैंने प्लेलिस्ट में ऑलरेडी जो है सभी वीडियो डाल रखा है। उसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे भी सभी ये वीडियो शेयर कर देता हूँ अपना यूट्यूब का, जहाँ पे इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर वीडियो के लिंक आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का मेरे, ठीक है। तो वहाँ आप देखिए, उसके अलावा और कोई वीडियो कहीं नहीं रहता है, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत बड़े बड़े जो है एमबी के होते हैं, क्वालिटी अच्छी रखा जाता है ताकि आप लोग को अच्छे से दिखे, ठीक है। तो चलिए कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा किस तरह का शेयर मांग रहे हैं आप वीडियो में। तो चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखते हैं, विरल पुल किसकी पेंटिंग है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, कृष्णा रेड्डी की। किसकी पेंटिंग है? कृष्णा रेड्डी की। अगला क्वेश्चन है, चित्रकार तथा दर्शक के मध्य संवाद का कारक क्या है? चित्रकार और दर्शक के मध्य जो संवाद का कारक है वो क्या है? चित्र की तकनीक, चित्र के तत्व, चित्र के सिद्धांत या यह सभी। तो क्वेश्चन नंबर चार का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? बी, चित्र के तत्व होते हैं चित्रकार और दर्शक के मध्य का संवाद का कारक, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, बंगाल का मंसूर किसे कहा जाता है? आनंद कुमार स्वामी को, जे स्वामीनाथन को, के सी एस पन्निक को या के वेंकटप्पा को? तो बंगाल का मंसूर किसे कहा जाता है? जिसे मंसूर जो चित्रकार थे मुगल काल के, उन्हीं की उपाधि दी गई है। इन चारों में से किसी को बंगाल का मंसूर कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, के वेंकटप्पा को बंगाल का मंसूर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, प्राग ऐतिहासिक काल के नृत्य चित्रों के लिए कौन सा स्थल प्रसिद्ध रहा? प्राग ऐतिहासिक काल के जो नृत्य चित्रों के लिए इन चारों में से कौन सा स्थल प्रसिद्ध रहा? लेखुनिया, सुरहोघाट, हरनिहरन, बेड़म। तो इनमें से कौन प्रसिद्ध रहा प्रागैतिहासिक काल के नृत्य चित्रों के लिए? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों ए, लिखोनिया। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, भारतीय लघु चित्रण का स्वर्णिम काल था। भारतीय लघु चित्रण का स्वर्णिम काल इन चारों में से कौन था? नवपाषाण काल था, मध्य पाषाण काल था, मध्यकाल था या आधुनिक काल था? तो स्वर्णिम काल भारतीय लघु चित्रण का इनमें से था। आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, मध्यकाल। मध्यकाल स्वर्णिम काल रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, अकबर ने किस चित्रकार को 500 का मनसब दिया? अकबर ने किस चित्रकार को 500 का मनसब दिया? बसावन को, ख्वाजा अब्दुल समद को, जसवंत को या मीर सैयद अली को? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होगा मित्रों बी, ख्वाजा अब्दुल समद। अकबर ने 500 का मनसब दिया था ख्वाजा अब्दुल समद को। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, एलोरा की किस गुफा को जगन्नाथ सभा कहा जाता है? एलोरा की कौन सी गुफा संख्या है जिसको जगन्नाथ सभा कहा जाता है? तैंतीस, बत्तीस, चौंतीस या इकतीसवीं गुफा को? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या होगा मित्रों? इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, गुफा संख्या तैंतीसवीं को जगन्नाथ सभा कहा जाता है। ठीक है, एलोरा की। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, कोलाज की शुरुआत 1912 में किस चित्रकार के द्वारा की गई? कोलाज तकनीक जो है उसकी शुरुआत 1912 में किस चित्रकार के द्वारा की गई? ब्लाक के द्वारा, रेजा के द्वारा, लियोनार्डो दा विंची के द्वारा या पिकासो के द्वारा? तो कोलाज की शुरुआत 1912 में की गई थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, पिकासो के द्वारा। ठीक है, पिकासो। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, एलोरा के किस गुफा की खोज सर्वप्रथम हुई? एलोरा की जो गुफाएं मिली हैं उसमें सबसे पहले किस गुफा की खोज हुई? चौंतीस की, इक्कीस की, सोलह की या पंद्रह की? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, गुफा संख्या 21 की सबसे पहले खोज हुई थी एलोरा की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में कोलोग्राफी की शुरुआत किसने की? भारत में कोलोग्राफी की शुरुआत किसने की? बिमल बनर्जी, संतकर, जगमोहन चोपड़ा, एस एन होरे। तो भारत में कोलोग्राफी की शुरुआत किसने की? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मित्रों सी, जगमोहन चोपड़ा ने। कोलोग्राफी की शुरुआत करने वाले हैं भारत में जगमोहन चोपड़ा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, जैन शैली में किस रंग की प्रधानता है?
जैन शैली में किस रंग की प्रधानता है? पीला रंग, लाल रंग, हरा रंग या नीला रंग? चलिए कमेंट्स करिए। और एक बात मैं अपने भाई बंधुओं, मित्र जो भी जुड़े हैं, कहना चाहता हूँ, कौन टीजीटी कला में जो भी हमारे भाई बंधु हैं, मेल या फीमेल, कला में पहली मर्तबा इंटर कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम वो अटेम्प्ट कर रहे हैं, कला में एंट्री कर रहे हैं, मतलब पेपर देने के लिए। खासकर कई लोग तो होंगे जो प्राइवेट से एक विषय से सिंगल सब्जेक्ट से किए होंगे, तो सिंगल सब्जेक्ट वाले भी कमेंट करेंगे कि कौन सिंगल सब्जेक्ट से हैं और फर्स्ट टाइम है। ये कमेंट्स में हम जो है जानना चाहते हैं, क्योंकि सवाल जो है उनके मन में ही काफ़ी है। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर देख लेते हैं। जैन शैली के किस रंग की प्रधानता है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों ए, पीला रंग की प्रधानता है जैन शैली में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह ने चित्रकला का प्रतिबंध लगा दिया था? किस मुगल बादशाह ने चित्रकला का प्रतिबंध लगा दिया था? यानी चित्रकला अपने शासनकाल में उसको नहीं मानता था, प्रबंध कर दिया था, नहीं बनाना है। ठीक है, शाहजहां, बहादुर शाह जफर, शेरशाह सूरी और औरंगजेब। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, औरंगजेब जो थे उन्होंने चित्रकला का प्रतिबंध लगाया था। ठीक है, उनके समय में चित्रकारी नहीं की जाती थी। और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन क्या पूछ रहा है देखिएगा, गोपाल चंद्र को किसके लिए जाना जाता है? गोपाल चंद्र को इन चारों में से किसके लिए जानता है? पक्षी चित्र, गायों के चित्र, व्यक्ति चित्र या ग्राम्य चित्र। ग्राम्य मतलब ग्रामीण जो होता है। ठीक है, तो गोपाल चंद्र को इन चारों में से किसके लिए जाना जाता है, यानी किस टाइप के चित्र बनाते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका मित्रों बी, गायों के चित्र के लिए प्रसिद्ध है। तो मित्रों कैसी लगी आज की हमारी वीडियो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा, और अगर पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन। तब तक के लिए।